जय गुरुदेव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः। गुरुः साक्षात परब्रह्म। तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्चनी वंदनी, प्रातः स्मरणी, परम पूजनीय गुरुदेव के चरणों में बारंबार वंदन कर आरंभ करते हैं। पिछले दो लेक्चर में अपन ने ये देखने का, समझने का प्रयास किया कि vastu के मूल ग्रंथों में वृत्त vastu का वर्णन कहाँ है, नॉर्थ की स्थिति क्या है। आज अपन planning से रिलेटेड ये देखने का, समझने का प्रयास करेंगे कि वास्तुशास्त्र के ग्रंथों में जो एंशियंट टेक्स्ट हैं, पुराने ग्रंथ हैं, उन ग्रंथों में क्या planning का डिस्क्रिप्शन है। नंबर एक, कहाँ है, कितना है, किस अध्याय में है, इसको समझने का, देखने का प्रयास करेंगे। वास्तुशास्त्र के लगभग दो हज़ार, ढाई हज़ार ग्रंथ उपलब्ध हैं। उनमें से जो अभी प्रचलित हैं, ज़्यादा प्रचलित हैं, कुछ प्रमुख ग्रंथ हैं, उसमें विश्वकर्म प्रकाश है, समरांगण सूत्रधार है, मानसार है, मयमत है, मनुष्यालय चंद्रिका, राजवल्लभ, अग्निपुराण, मत्स्य पुराण, भविष्य पुराण, कामिका आगम, ये अधिक प्रचलन में हैं या प्रचलित हैं। उत्तर भारत में जब अपन देखते हैं, नॉर्दर्न इंडिया में, तो अग्निपुराण, मत्स्य पुराण, विश्वकर्म प्रकाश, राजवल्लभ, समरांगण सूत्रधार ये अधिक प्रचलन में हैं या प्रचलित हैं। दक्षिण भारत की तरफ जब जाते हैं तो मानसार है, मयमत है, मनुष्यालय चंद्रिका है, ये ग्रंथ ज़्यादा प्रचलन में दिखते हैं। और इन ग्रंथों को जब अपन समग्र रूप से देखते हैं तो अधिकतम जो planning से रिलेटेड श्लोक हैं वो मैक्सिमम टेन परसेंट हैं। यानी कोई भी ग्रंथ अपन ने उठाया और उसके जब श्लोक देखे तो उसमें से दस प्रतिशत श्लोक ही planning से संबंधित हैं।
एकदम पूरा vastu जो है वो 90 परसेंट कुछ और भी है, इसलिए देखना चाहिए। उनको अपन क्रमशः देखेंगे। अभी अपन planning की चर्चा कर रहे हैं तो एक ग्रंथ है, उसका नाम है समरांगण सूत्रधार, राजा भोज ने लिखा। दसवीं शताब्दी में पूर्ववर्ती जो ग्रंथ थे, आचार्य थे, उनके जो ग्रंथ थे उनको आधार बनाकर समरांगण सूत्रधार ग्रंथ की रचना की। और उसमें 84 चैप्टर्स हैं, चौरासी अध्याय हैं। और उसमें से हार्डली दो या तीन अध्याय जो हैं वो planning से रिलेटेड हैं, संबंधित हैं। उसमें अध्याय क्रमांक पंद्रह है राजनिवेश, इसमें planning का डिस्क्रिप्शन मिलता है। और एक अध्याय है, यदि टाउन planning की बात करें तो अध्याय क्रमांक अट्ठारह है नगर आदि संज्ञा, इसमें planning का डिस्क्रिप्शन मिलता है। बाकी अध्यायों में जो डिस्क्रिप्शन है वो planning का नहीं है। तो चौरासी, एटी फोर चैप्टर्स में से केवल दो चैप्टर्स जो हैं वो planning से रिलेटेड हैं, संबंधित। इसी प्रकार जब अपन मानसार ग्रंथ देखते हैं, मानसार ऋषि ने उसकी रचना की, डॉक्टर प्रसन्न कुमार आचार्य ने उसको एडिट किया, ट्रांसलेट किया, पब्लिश बाद में हुआ 1917 से 1934 के बीच में सेवन वॉल्यूम्स में, सात खंडों में। उसका जो अध्याय नौ है ग्राम विधानम, दस है नगर विधानम, अध्याय छत्तीस है गृह vastu, गृह विन्यास, और उसका अध्याय चालीस है राज निवेश से रिलेटेड। इसी प्रकार मयमत ग्रंथ को जब अपन देखते हैं तो अध्याय नौ, अध्याय दस विलेज planning और टाउन planning. अध्याय मयमत ग्रंथ को देखते हैं तो अध्याय सत्ताईस और अध्याय उनतीस, ट्वेंटी सेवन्थ एंड ट्वेंटी नाइन्थ, ये जो है planning से रिलेटेड है। मयमत ग्रंथ में कुल छत्तीस अध्याय, थर्टी सिक्स चैप्टर्स हैं। और कहाँ क्या बनवाना, किस पद में, किस दिशा में, इसका वर्णन अपने को इन ग्रंथों में प्राप्त होता है, मानसार में, मयमत में, समरांगण सूत्रधार में। इसी प्रकार विश्वकर्म प्रकाश ग्रंथ में केवल पांच श्लोक, मुश्किल से छह श्लोक समझ लो, वो अपने को planning के मिलते हैं। विश्वकर्म प्रकाश में तेरह अध्याय हैं, तेरह सौ चौहत्तर श्लोक हैं, और उसमें बहुत मुश्किल से पाँच छः श्लोक जो हैं वो planning से रिलेटेड हैं। और वो planning भी नॉर्थ फेसिंग और ईस्ट फेसिंग घर, पर्टिकुलरली यदि ज़्यादा स्पेसिफिक होके कहें तो ईस्ट फेसिंग घरों के लिए शुभ है।
मानसार में, मयमत में, सम्रांगण में, north facing, east facing, south facing, west facing, ये जो मुख्य दिशाओं में यदि घर बनवाना हो तो उसमें कौन सा कक्ष किस पद में होगा इसका डिस्क्रिप्शन मिलता है। इसी प्रकार राजवल्लभ ग्रंथ है, उसके अध्याय पाँच में, उसमें राजवल्लभ ग्रंथ में चौदह अध्याय हैं और केवल एक अध्याय जो है वो planning से रिलेटेड है। तो इस प्रकार से कहने का तात्पर्य यह है कि planning का जो वेटेज है वो केवल 10-20 परसेंट है, इससे अधिक नहीं है। तो vastu में planning को लेके बहुत अधिक भयभीत नहीं होना चाहिए, घबराना नहीं चाहिए। उसका अपना एक परसेंटेज है। जैसे कोई एग्ज़ाम में, परीक्षा में कोई पेपर आता है, क्वेश्चन पेपर सौ मार्क्स का, और उसमें अलग अलग मान लो दस क्वेश्चन हैं दस दस नंबर के, तो इसी प्रकार planning का अपना एक महत्व है। कौन सा कक्ष कहाँ बनवाना ताकि प्रकृति की पोषणकारी शक्ति प्राप्त हो, व्यक्ति जो कार्य करना चाहता हो उसमें वो सफलता प्राप्त करे। इस उद्देश्य से नेचर की जो नरिशिंग पावर है उसका कैसे हमको लाभ मिले, इसके लिए planning का वर्णन है। तो आज अपन ने किन किन ग्रंथों में कहाँ कहाँ planning के श्लोक हैं उनका डिस्क्रिप्शन, इसको देखने समझने का प्रयास किया। और अपना जो प्रोग्राम है सदस्य बनाने का वो तो चलता रहता है, अपन मेंबर बनाते हैं, मूल ग्रंथ उपलब्ध भी करते हैं, कराते हैं, कुछ सॉफ्ट कॉपी में कुछ हार्ड कॉपी में रहते हैं, तो उसका भी लाभ अपन ले सकते हैं। तो अभी इतने ही कह के वाणी को विराम देते हैं। आगामी पाठ में लेसन में वो जो देवताओं के रंग देखना है, कलर्स देखना है, उसको भी देखेंगे। साथ ही साथ किस ग्रंथ में लिखा है कि किचन कहाँ कहाँ हो सकता है, ड्राइंग रूम कहाँ कहाँ बनवाना चाहिए, बेडरूम कहाँ कहाँ बनवाना चाहिए, किस किस पद में, किस किस दिशा में, इनको भी planning को भी साथ साथ में देखने का, समझने का प्रयास करेंगे। अभी इतने ही कह के वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव, जय गुरु।